हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? आज मैं आपके लिए लाई हूँ कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स जिससे आपको आपकी पढ़ाई में काफ़ी हेल्प होने वाली है। अब आपके आ गए हैं बोर्ड्स एग्जाम्स, तो कुछ फंडामेंटल आपकी Physics की स्टडी के लिए कुछ हम लेकर आए हैं आपके एग्जाम से रिलेटेड। तो देखिए, ये छोटी-छोटी गाइडलाइन है, ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी, क्योंकि कई बार आप ऐसा होता है कि आप पढ़ाई तो कर रहे हैं लेकिन आपको गाइडेंस सही नहीं मिलता है, आप सही डायरेक्शन में पढ़ाई नहीं करते हैं। पढ़ तो आप सब कुछ लेते हैं लेकिन काफ़ी बातें आपको पता नहीं होती हैं, तो ये बातें आपको पता होना बहुत ज़रूरी होता है। तो सबसे पहले जो आपका टेंथ का बोर्ड का एग्जाम होता है वो किस तरह का क्या पैटर्न होता है, उसमें तीन सेक्शन होते हैं। तो फर्स्ट होता है सेक्शन ए। फर्स्ट है आपका जो होता है वो होता है सेक्शन ए। सेक्शन ए, इसमें क्या होता है, बहुत वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस आते हैं, वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस, ठीक है। और ये कितने मार्क्स के होते हैं, ये होते हैं वन मार्क्स के। इसमें क्या होता है, एमसीक्यू होते हैं, असर्शन और रीजन वाले क्वेश्चन भी होते हैं, ठीक है। ये जो क्वेश्चंस होते हैं ये सब पूरे एक नंबर में आते हैं, वन मार्क्स के क्वेश्चंस होते हैं। उसके बाद आते हैं आपके सेकंड सेक्शन बी जो आता है आपका सेक्शन बी। सेक्शन बी में क्या होता है स्टूडेंट, सेक्शन बी में आपके जो क्वेश्चंस आते हैं वो आते हैं शॉर्ट टाइप क्वेश्चन। यहाँ पर जो क्वेश्चन होते हैं ये होते हैं वेरी शॉर्ट टाइप के, और ये जो क्वेश्चंस होते हैं ये होते हैं कुछ शॉर्ट टाइप के क्वेश्चन। ये जो शॉर्ट टाइप के क्वेश्चंस होते हैं ये आते हैं आपके थ्री मार्क्स के, ठीक है। कितने मार्क्स के आते हैं, ये आते हैं थ्री मार्क्स के क्वेश्चंस आते हैं। और इनकी जो वर्ड लिमिट होती है ये होते हैं फोर्टी टू फिफ्टी या fifty to sixty, fifty to sixty words, इससे ज्यादा फोर्टी फिफ्टी सिक्सटी, इससे ज्यादा आपका वर्डिंग नहीं होने चाहिए, उससे ज्यादा वर्ड्स आप इसमें यूज नहीं कर सकते। उसके बाद आता है आपका सेक्शन सी। सेक्शन सी जो होता है उसमें क्या होता है स्टूडेंट्स, उसमें आते हैं आपके लार्ज क्वेश्चंस, लॉन्ग टाइप जो होते हैं, लॉन्ग टाइप, ठीक है। और ये आते हैं आपके फाइव मार्क्स के। इसकी जो वर्डिंग्स होती है ये कितने वर्ड्स में हो सकते हैं, एटी टू नाइंटी वर्ड्स, इससे ज्यादा आप इसको नहीं लिख सकते। तो ये तो हो गया एक पेपर पैटर्न आपका। उसके बाद आप प्रिपरेशन कैसे करें, ठीक है। तो प्रिपरेशन के लिए सबसे पहली, सबसे जो इंपॉर्टेंट बात है वो है आपकी पीवाईक्यू, ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर। आपको क्या करना है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पेपर्स को करना है। जितने ज्यादा आप पीवाईक्यूज करेंगे उससे आपका कॉन्फिडेंस डेवलप होगा और आपको अच्छा लगेगा और आपको समझ में आ जाएगा कि आपकी प्रिपरेशन कैसी है। दूसरा, ये जो पीवाईक्यू होते हैं इसमें आते हैं आपके न्यूमेरिकल प्रॉब्लम और थ्योरेटिकल प्रॉब्लम।
न्यूमेरिकल और थर्ड आती है थ्योरी, ठीक है। तो अब आप जैसे स्टूडेंट्स हैं उन लोगों को क्या होता है, न्यूमेरिकल में Physics में सबसे ज्यादा डर लगता है। तो Physics में न्यूमेरिकल्स के लिए आपको क्या करना है, पी वाई क्यू करने हैं। ध्यान दीजिए आपको क्या करना है, पी वाई क्यू करने हैं, क्योंकि पी वाई क्यू में आपको पता लग जाता है किस तरह के न्यूमेरिकल्स आ रहे हैं, रिपीटेड न्यूमेरिकल्स आते हैं, और ये जो रिपीटिंग न्यूमेरिकल्स आते हैं उसमें क्या होता है, आपकी वैल्यूज चेंज हो जाती है और उस तरह के न्यूमेरिकल प्रॉब्लम आते हैं। कैलकुलेशन आप ज्यादा से ज्यादा करेंगे, जितनी ज्यादा आप कैलकुलेशन करेंगे उतना ज्यादा आपका न्यूमेरिकल प्रॉब्लम अच्छा होगा, न्यूमेरिकल पार्ट अच्छा होगा। तो आपको सबसे ज्यादा अभी जो ध्यान देना है वो क्या करना है, आपको पी वाई क्यू करने हैं, उसमें नंबर ऑफ रिपीटेड क्वेश्चंस जितने ज्यादा है वो आपको सबसे ज्यादा करना है। तीसरा आता है थ्योरी पार्ट। थ्योरी पार्ट आप लोगों का क्लियर रहता ही है, लेकिन आपको क्या करना है, पी वाई क्यू में देखना है कितने नंबर ऑफ क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं थ्योरी पार्ट में। तो आपको मैक्सिमम जो है थ्योरी पार्ट Physics में अपना कवर करना है, ठीक है, क्योंकि Physics का जो पार्ट रहता है वो थोड़ा कम रहता है और आपका केमिस्ट्री और बायो ये ज्यादा पार्ट रहता है। तो आपको Physics पे ज्यादा ध्यान देना है। बच्चे Physics में डरते हैं तो कुछ चीजें आपके डायरेक्ट क्वेश्चंस नहीं आते हैं, क्वेश्चंस थोड़े कंसेप्चुअल भी आते हैं। अगर आपने अपनी एनसीईआरटी क्लियर कर रखी हुई है तो आपके मैक्सिमम 90% क्वेश्चन आपका ठीक हो जाएगा, लेकिन काफी बार क्वेश्चन को थोड़ा घुमाकर पूछा जाता है, तो इसके लिए आपको मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस करने पड़ते हैं। जब न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स आती हैं तो न्यूमेरिकल में आपकी रह जाती है, कुछ कैलकुलेशन बेस्ड होते हैं, कुछ फॉर्मूला बेस्ड होते हैं। कैलकुलेशन तो होगी ही होगी, साथ में आपके इसके फॉर्मूला बेस्ड होते हैं। तो काफी बार आप लोगों को ये प्रॉब्लम होती है कि आपको फॉर्मूला तो पता है लेकिन आप उसकी कैलकुलेशन नहीं कर पाते हैं। तो स्टूडेंट्स इसमें घबराने की बात नहीं है। जब देखिए ये तो बहुत अच्छी बात है कि हर स्टूडेंट अगर पूरा क्वेश्चन सॉल्व कर लेता है। अगर आपका न्यूमेरिकल पार्ट में आपको क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहा है, लास्ट में आपका आंसर नहीं आ रहा है, तो आपको जो भी पता है, जो उस न्यूमेरिकल में बोला गया है गिवन, तो आप उसमें गिवन क्वांटिटी लिखेंगे जो भी आपको गिवन है, और आपको अगर फॉर्मूला आता है तो आप उसका फॉर्मूला लिख देंगे, ठीक है। और फॉर्मूले में क्या करेंगे, उसकी वैल्यू पुट कर देंगे, ठीक है। और थर्ड सबसे इंपॉर्टेंट बात है, जब उसकी कैलकुलेशन हो जाएगी तो आपको उसकी यूनिट लिखना नहीं भूलना है। क्या नहीं भूलना है? यूनिट लिखना स्टूडेंट नहीं भूलना है। तो ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है। तो तीन चीजें आपको ध्यान रखनी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट गाइडलाइन है कि सबसे पहले अब आपके पास ये टाइम है कि आपको पीवाईक्यूज करने हैं, नंबर ऑफ क्वेश्चंस करने हैं, न्यूमेरिकल पार्ट आपको पीवाईक्यू से भी करना है, थ्योरी पार्ट भी आपको पीवाईक्यू से भी करना है, और एनसीईआरटी भी आपको अपनी क्लियर रखनी है। So all the best for your exam.